कई बार मैंने इस बात को शेयर करा और आज फिर एक बार करता हूं इस मंच से कि जब वो औरंगजेब का काल रहा होगा, बाबर का काल रहा होगा, तो जमीन की तो कोई कमी नहीं रही होगी, लेकिन अगर आप देखें तो मथुरा के पास भी एक ऐसा ही ढांचा देखने को मिलता है। काशी के मंदिर पर तो, काशी विश्वनाथ पर तो ढांचा चढ़ा हुआ ही दिखता है, और यहां पर अयोध्या में भी हमने देखा, कोई जगह की तो कमी नहीं होगी तब।
अच्छा चलिए इसे समापन करते हैं गीत सुना के इसी पर।
जी बिल्कुल, एक एक सवाल और फिर आप समापन करते हैं।
सवाल छोड़िए, आज पॉलिटिकल सवाल, आज तो क्या बढ़िया दिन है कि
तीन, तीन, ए, तीन लोगों के नाम लूंगा, उस पर आपकी राय लेना चाहूंगा।
पूछिए, चलिए यही पूछिए पहले आप।
पहला नाम अशोक सिंघल जी,
अमर हुतात्मा, बड़ा श्रम किया, बड़ी मेहनत की, बड़े तपस्वी। इस ram mandir की नींव में जो पत्थर लगे होंगे उनमें पहला दूसरा पत्थर अशोक जी का लगा होगा यहाँ पर।
kothari bandhu, जिन दो भाइयों की हत, निर्मम हत्या कर दी गई थी।
आज पूनम दीदी को यह लग रहा होगा कि उनके दो भाई गए लेकिन 200 करोड़ भाई प्रसन्न हैं, ये लग रहा होगा।
जोरदार तालियां इस बात के ऊपर, बहुत सुंदर बात बोली है। अगला नाम पंडित अटल बिहारी वाजपेयी का।
अटल जी भारत की सांस्कृतिक और संवैधानिक मर्यादा की लीक है। हम तो जिस राजनीति के विश्वविद्यालय में पढ़े हैं, अटल जी उसके कुलपति हैं। और अभी मैं बंबई में कार्यक्रम में था तो वहां देश के यशस्वी रक्षा मंत्री जी मुख्य अतिथि थे, राजनाथ सिंह जी।
जी, राजनाथ जी।
मैंने उनसे यही कहा, उनको संबोधित करते हुए, कि राजनीतिक शुचिता, भाषाई मर्यादा, सर्व स्वीकार, सद्भाव, लेकिन उसके बाद भी सांस्कृतिक राष्ट्रवाद, इसका जो विश्वविद्यालय अटल बिहारी वाजपेयी बनाकर गए, उसका अगर कोई वास्तविक कुलपति इस समय हो सकता है तो राजनाथ जी आप हो सकते हैं, आप ही हैं। इसीलिए वो लखनऊ से सांसद हैं।
जी,
लखनऊ को जगह से व्यक्ति भी ऐसा ही मिलना चाहिए था जैसा राजनाथ जी जैसा मिला।
जी। महंत योगी adityanath
उनका तो राजनीति का अभी शैशव काल है, प्रारंभ हुए हैं, वो शुरू हुए हैं। और अच्छी बात है कि उनका जो धार्मिक विचार है, जो उनका सांस्कृतिक चोला है, उसे वो छुपा कर नहीं, स्वाभिमान के साथ धारण करते हैं कि मैं ऐसा हूं।
जी,
मेरे जहां जिस गांव से मैं हूं, उस गांव में मेरे से पांचवा छठा घर इस्लाम मानने वाले बंधुओं का था। और वो दिन भर टोपी पहनते थे, मुझे बहुत अच्छे लगते थे कि उनके सिर पर टोपी है, ये उनका अपना धर्म है, और अगर उसका प्रकटीकरण वो कर रहे हैं तो बहुत अच्छा था।
जी,
जो सुख मुझे इन सामने बैठे हुए सनातनियों के माथे पे सीताराम लिखा हुआ देख के हुआ है, वही सुख मुझे उन्हें देखकर होता है, दोनों को होता है सुख दे। बस मैं ये चाहता हूं, ये चाहता हूं कि आपकी टोपी की रक्षा के लिए मेरा सीताराम सन्नद्ध रहे और मेरे कृष्ण के जन्मस्थान के लिए आपकी टोपी भी सन्नद्ध रहे। मैं इतना चाहता हूं।
हेलीकॉप्टर भी आदेश कर रहा है कि समापन करा जाए, लेकिन एक दो नाम और हैं, चार लाइनें, बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो आ, समापन करा जाएगा। गृह मंत्री अमित शाह।
भारतीय राजनीति में जितनी हमारी वैविध्य भरी राजनीति है, जिसमें बहुत सारी समस्याएं हैं, अलग-अलग तरह के लोग हैं, उसमें एक दृढ़ संकल्प का जैसा आदमी चाहिए कि ये होना है तो ऐसे होना है। वो उस तरह के व्यक्ति हैं। बहुत सारे लोग उनसे असहमत होते हैं, लेकिन शायद कुछ लोग जानते हों और इसका सार्वजनिक प्रकटीकरण करना भी नहीं चाहिए।
जी।
मैंने दो लोग देखे जीवन में जो बाहर से बड़े कठोर दिखाई देते हैं, बड़े कठोर, और अंदर से बड़े भावुक, आध्यात्मिक, परिहास करने वाले, आनंद करने वाले।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक स्वर्गीय अरुण जेटली जी। अरुण जी की इमेज थी कि अरुण जी बहुत टफ हैं, लेकिन आप अकेले में कभी अरुण जी से बात करें, मिलें, बहुत। यही गृह मंत्री जी का है कि वो अपना काम तो करते ही हैं, एक तो मेहनती बहुत ज्यादा हैं और उन्हें इतनी मेहनत नहीं करनी चाहिए, मैं ऐसा सोचता हूँ, जितनी वो मेहनत करते हैं।
चलिए आपका मैसेज वो सुन लेंगे इस, इसके माध्यम से।
हाँ, लेकिन वो अंदर से आध्यात्मिक चेतना से भरे हुए व्यक्ति हैं, जिसमें जो उनका, आ, जो उनका जैनत्व है कि सबका ठीक हो, कोई बुरा ना हो, लोगों को लगता है भाई, लेकिन अब देवता भी जब युद्ध करते हैं तो राक्षसों का संहार करते हैं, तो ऐसा कई बार हो जाता है, लोगों को लगता होगा, लेकिन अंदर से, अंदर से बहुत मीठे हैं।
जी। जी। चलिए मैं स्टालिन।
क्या मैं उनको बोलूं, ईश्वर उन्हें उनके पिताजी के नाम का स्मरण कराता रहे। करुणानिधि भगवान का नाम है, और किसने दिया है करुणानिधि नाम?
जी।
हनुमान जी ने। तो हनुमान जी ने उनको करुणानिधि कहा। मैं आशा करता हूं कि वो अपने दादा का, अपने पिता का नाम सार्थक करते रहें, क्योंकि राम जी को तो फिर भी सेट किया जा सकता है, ये नाराज हो गए अगर तो फिर बहुत मुश्किल हो जाए।
बिल्कुल नहीं हो सकता सर। स्वामी प्रसाद मौर्य रहने दे।
रहने दीजिए, सरयू का, अरे सरयू का,
अच्छा आखिरी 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 और ये सेकंड लास्ट है, अरविंद केजरीवाल।
अरे जाने दीजिए, नमस्ते, thank you very much.
Arvind Kejriwal पर एक लाइन सुनना चाहती है पब्लिक आपसे।
आइए आइए। इतने गीत लोगों ने लिखे हैं, आवाज जितनी बढ़ सकती है उतनी बढ़ाओ यार, मेरी निकल नहीं रही। इतने गीत लोगों ने लिखे, बेटा सामने से हट जाओ थोड़ा, कि इसका वो नहीं आता है, है ना। लोगों ने राम पर गीत लिखे, राम आएंगे, राम आ रहे हैं, राम आ गए हैं, आंगन संवार लो, मंदिर ठीक कर दो, राम आ गए। मुझे बड़ा बीच में लगा, मुझसे लोगों ने कहा गीत लिखो, कई जगह से फोन आए बड़े बड़े फिल्मकारों के, संगीतकारों के, हमारे लिए आप लिखो। मुझे लगा क्या अकेले राम ही आए क्या? राम के साथ मेरी मां भी तो आई है, जिसने चौदह वर्ष भगवान से कम दुख नहीं झेला। भगवान तो फिर भी अपने भाई के साथ थे, वो तो रावण के बंधन में अकेली थी अपने सतीत्व के सहारे।
जी।
तो जिस दिन युद्ध समाप्त हो गया और भगवान के सैन्य कक्ष में जो वहां बना हुआ है, माता सीता रात को बैठी हुई हैं और वो राम पूछ रहे हैं अब क्या, कब चलें, कैसे करें। उन्होंने राम से जो कहा होगा वो मैंने गीत बनाया है, वो सुनिए। शर्त यह है कि मेरा गला खराब है, आप गाओगे साथ, है ना?
बिल्कुल।